हेलो एवरीवन मैं हूँ बीना और टैंगी किचन में आपका स्वागत है आज हम फराली पटेटो बोल्स बनाएंगे इस फराली पटेटो बोल्स को आप सुबह नाश्ते में या फिश आम को चाय के साथ भी ले सकते हैं खाने में काफी टेस्टी लगता है तो चलिए हम फराल पटेटो बोल्स बनानी के लिए मैंने यहां पे तेन मीडिय साइज के आलो मैंने बॉल करके छील के फिर तो चलिए हम परटिटो बॉल्स बनाना शुरू करते हैं का डो बनाने के लिए मैंने कुकर को गेस के उपर रखा है कुकर में मैंने एक कप पानी डाला है और बिगाए हुए सामा चावल को हम कुकर में डालेंगे मैंने चावल को कुकर के अंदर डाल दिया है अब हम कुकर को बंद करेंगे और एक विसलाने के बाद हम गेस का फ्लेम अब हम इस चावल को आलू में डालेंगे अब हम इसमें अद्रक और हरी मिर्च का पेस्ट काली मिर्ची का पावडर नमक हम डालेंगे स्वाद अनुसार और काटा हुआ दनिया डालेंगे सबको हम अच् बोल्स को बनाने के लिए हम विडियम साइज के निम्मुग के साइज का हम डो लेएंगे और डोक को हम दो हाथों के वीच में ऐसा गोल बोल जैसा शेप देंगे, अब इस गोल बोल को हम प्लेट पे रखेंगे, इस पकार हम सारे पटेटो बोल्स बना के तयार करेंगे, और तेल को हम गरम करने के लिए रखेंगे, तेल को फ्राय करने के लिए हमें अच्छा गरम तेल तो हम तेल में एक एक करके बॉल्स को फ्राय करने के डालेंगे बॉल्स को हम चारो और से क्रिस्प और गॉल्डन ब्राउन होने तक सेकेंगे बॉल्स को हम चेक करेंगे बॉल्स को हम पल्टा देंगे और अभी और हिसे हम क्रिस्प करेंगे बॉल्स को हम चेक करेंगे देखे यह थो नहीं प्राकार नों सोर्च होएं जाएंगे रेजिप करेंगे अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आये तो आप मेरी वीडियो को सब्सक्राइब बूंद निदर आप को लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप मेरे और भी नए वीडियो देख सके दुबाराम फिर मिलेंगे तब तेक लिए थेंक यू बाई